दोस्तों, जीना है और जिलाना है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को हम अभी और इसी वक्त शुरू कर देते हैं कि आपकी ज़िंदगी जो है वो सुंदर बन जाए। दोस्तों, सवाल नंबर 1, मुंह से बास क्यों मारता है? यानी मुंह से बास क्यों मारता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कर देना कि ऐसी जानकारी आप तक मिलती रहे। दोस्तों इसका सही आंसर है खाना खाने के बाद कुल्ला नहीं करने पर उंगली लगा करके मुंह में अच्छा से मुंह नहीं धोने से और पायरिया की बीमारी हो जाती है, इसीलिए बास मारता है। इसीलिए ब्रश से अच्छा से अच्छा और बालू से मुंह धोएं कि सुंदर मुंह बन जाए। सवाल नंबर 2, आंतों में रेशा वापस फिर कैसे लाया जा सकता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कीजिएगा कि आंतों में रेशा कैसे लाएं। दोस्तों इसका सही आंसर है आम खाने के बाद में आंतों में रेशा लाया जा सकता है। इसीलिए गर्मी के मौसम में 2-3 घंटा पानी में रख दें आम, 6 घंटा कम से कम, और उसको सवेरे के समय में खाएं। खाली पेट बिल्कुल ना खाएं, नहीं तो पेट खराब हो जाता है। दोस्तों सवाल नंबर 3, औरत को ज़्यादा क्या खिलाना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कीजिएगा कि ऐसी जानकारी मिलती रहे आप लोगों तक। दोस्तों इसका सही आंसर है किसी भी औरत को ज़्यादा दूध खिलाना चाहिए। दूध खिलाने से सेहत जो है वो अच्छा रहता है। सब चीज़ एक तरफ, दूध एक तरफ, जरूर खिलाएं। सवाल नंबर 4, लीवर को लोहा बनाने के लिए क्या करना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कर देना कि ऐसी जानकारी आप तक पहुंचती रहे और आपकी बीमारी हमेशा के लिए मिट जाए। दोस्तों इसका सही आंसर है कांचा पपीता हो या पका पपीता हो, खूब खाना चाहिए पपीता, क्योंकि लीवर जो है वो लोहा बन जाए, इससे खूब भूख लगता है और सेहत भी अच्छा हो जाता है। जब लीवर मजबूत रहेगा तो खाना वो आसानी से पचाएगा। जब खाना पचने लगेगा तो समझिए कि खून बनने लगेगा और आंतों में रेशा जो है वो भी अच्छा बन जाता है। इसीलिए पपीता की सब्जी या पका मिले तो और सुंदर है। सवाल नंबर 5, टमाटर खाने से क्या फ़ायदा मिलता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई कीजिएगा कि ऐसी जानकारी हम देते रहें और आप लोगों के पास तक डायरेक्ट मिलती रहे कि कोई प्रकार की बीमारी दोस्तों नहीं होती है। दोस्तों टमाटर में जो है वो चूना पाया जाता है, इससे कोई प्रकार की दिक्कत शरीर में नहीं होती है। तो आज जानकारी जरूर हम देंगे।
दोस्तों इसका सही आंसर है टमाटर खाने से हड्डी मजबूत रहता है और दांत में छेद नहीं होता है, खोखला। इसीलिए टमाटर जो है वो ज़रूर खाना चाहिए और खाली पेट टमाटर भूल करके भी नहीं खाना चाहिए, नहीं तो पेट में जो है वो पथरी हो जाती है। ये बात ध्यान में रखिएगा। दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगता है आप लोगों को, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब मेरे दोस्त ज़रूर कीजिएगा कि ऐसी जानकारी ज़रूर आप तक मिलती रहे दोस्तों।